Good evening students, how are you? WhatsApp class में आपका स्वागत है। स्टूडेंट, ये हमारी मैथ की बुक है, सेकंड क्लास की मैथ की बुक, ठीक है। तो अभी तक हमने फर्स्ट लेसन में पुनरावृत्ति की की ना, तो हमने उसमें क्या किया, इकाई और दहाई वाली संख्याएं, उनको शब्दों में और अंकों में लिखना सीखा, बड़ी और छोटी संख्या पे निशान लगाए और बड़ी और छोटी संख्या पे गोला भी लगाया। और हमने क्या किया, आरोही और अवरोही संख्या करी, यानी आरोही संख्या करी। आज हम अवरोही संख्या करेंगे, तो सभी स्टूडेंट्स ध्यान देंगे। अवरोही संख्या और पहले, बाद और बीच की संख्याओं का आज हम करेंगे, तो आपने सभी ने ध्यान से देखना है और इसे समझना है। ये देखिए स्टूडेंट्स, ये हम कर चुके हैं सारे, ठीक है। ये छोटी बड़ी संख्या पे निशान लगाना था, ये छोटी बड़ी छोटी संख बड़ी संख्या पे गोला लगाना और ये छोटी संख्या पे गोला लगाना, ये आरोही क्रम भी हम कर चुके हैं। आज हम करेंगे अवरोही क्रम, यानी घटते क्रम में लिखेंगे, ठीक है। तो ये संख्याएं दी गई है छियासठ, अड़सठ, सतासी, अठहत्तर। तो इसको घटते क्रम में हम कैसे लिखेंगे, यानी हमने ऊपर से नीचे की ओर आना है, यानी घटते क्रम में सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे हम सतासी, उससे छोटी कौन सी है अठहत्तर, उससे छोटी अड़सठ और फिर है छियासठ। तो ये हमने घटते क्रम में संख्याएं लिखी। इसी प्रकार से देखेंगे छत्तीस, तिरपन, पैंतीस, इक्यावन। तो इसको भी हमने घटते क्रम में कैसे लिखेंगे, सबसे बड़ी संख्या को सबसे पहले लिखेंगे तिरपन, फिर इससे छोटी कौन सी है इक्यावन, छत्तीस और पैंतीस। तो ये कौन सी थी, अवरोही क्रम, यानी घटते क्रम ने क्रम में हमने ये संख्याएं लिखी। अब देखिए, अब हम करेंगे इसी प्रकार से हमने ये आगे वाली संख्याएं भी लिखनी है, अट्ठारह, अट्ठाईस, उनचास और दस। क्या लिखना है हमने, घटते क्रम में, यानी सबसे बड़ी संख्या उनचास, अट्ठाईस, अठारह और दस। इसी प्रकार से हमने ये संख्याएं भी लिखनी है। मैंने अभी ये संख्याएं लिखी हैं आपको समझाने के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम करते हैं पहले, बीच और बाद की संख्याएं। ये हम पहले कक्षा में भी कर चुके हैं, उससे पहले शुरू से करते आए हैं, इसलिए हमें अच्छे से आती होंगी। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले पहले की संख्या यानी तैंतीस से पहले क्या आता है बत्तीस, छब्बीस से पहले पच्चीस, सभी को पता है, सैंतालीस से पहले छियालीस, छिहत्तर से पहले पिचहत्तर, यानी इन संख्याओं से पहले वाली संख्या। बीच में आपको पता है दो संख्याओं के बीच में जो संख्या आती है, तो हम बीच की संख्या लिखेंगे नौ, बीच में दस और ग्यारह। ये संख्याएँ भी आप कर लोगे, उनचास, पचास और इक्यावन। अब हम करते हैं बाद की संख्याएँ। तो बाद की संख्याएँ सैंतालीस, अड़तालीस, यानी सैंतालीस के बाद क्या आता है? अड़तालीस, सतासी के बाद अट्ठासी, सतहत्तर के बाद अठहत्तर और पैंसठ के बाद छियासठ। तो आज हम ये इतना ही करेंगे। हमारा फ़र्स्ट लेसन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब हम सेकंड लेसन करेंगे, ठीक है? तो आपने ये ध्यान से करना है, ठीक? Thank you students, have a nice day.